हेलो स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं College Kaka, जहां पर काउंसलिंग और कॉलेज से रिलेटेड सभी इंफॉर्मेशंस मिलती है। तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिएगा आप इस चैनल को, NEETkakaJEE का सिस्टर चैनल College Kaka सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए, जिससे टाइमली आप हर वीडियो को पा सकें। स्टार्ट कर रहे हैं, क्या आज का टॉपिक है। हर जगह आप एक ही चीज पूछ रहे हैं कि बॉन्ड क्या होता है, कैसे होता है, एक बार समझ लीजिए, फिर मैं एक एक Service Bond और Discontinuation Bond की बात करूंगा। MBBS में जब हम जाते हैं, जब हम सिलेक्शन हमारा हो जाता है, तो at a time of admission हमें एक बॉन्ड फिल करना होता है। हर स्टेट में डिफरेंट बॉन्ड होता है। दूसरी चीज, बच्चों का क्वेश्चन होता है कि क्या AIQ से अगर अपन ने एडमिशन लिया है तो बॉन्ड होता है क्या? पहले नहीं होता था, आजकल होता है, और हर कॉलेज में डिफरेंट होता है। हर कॉलेज में ये डिफरेंट होता है। AIQ में किस कॉलेज में कितना हमें बॉन्ड भरना होगा, इसके लिए एमसीसी की पुरानी जो वेबसाइट होती थी उस पे एक पूरी लिस्ट थी। उस वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भेजूंगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाकर के वो लिंक देखेंगे और इस लिंक पे जैसे ही जाएंगे हर कॉलेज के आगे आपको बॉन्ड स्टेटस दिखेगा। आप उस अगर बॉन्ड है वहां पे तो बॉन्ड स्टेटस में लिखा होगा, नहीं है बॉन्ड तो कुछ भी नहीं लिखा होगा। तो बॉन्ड स्टेटस में जाइएगा, देखिएगा क्या बॉन्ड होता था, वो भी लास्ट ईयर तक का होगा। नए बॉन्ड्स अभी नहीं आएंगे, ठीक है, जब आएंगे तो पता चलेगा आपको। तो AIQ के थ्रू हर कॉलेज बाय कॉलेज बॉन्ड्स जो हैं वो डिफरेंट होते हैं। स्टेट्स में क्या लगते हैं बॉन्ड्स वो मैं आपको बताता हूं। दो तरह के बॉन्ड्स होते हैं, एक होता है Discontinuation Bond और एक होता है Service Bond. Discontinuation जो बॉन्ड है उसका मतलब क्या होता है इसको आप समझिएगा। Discontinuation Bond वो बॉन्ड है जो आप अगर सीट छोड़ देते हैं, सपोज करिए आपने एडमिशन लिया और काउंसलिंग पूरी होने से पहले, यानी कि जिस टाइम तक काउंसलिंग के लिए हम छोड़ सकते थे, हमें, हमें सीट छोड़ने का मौका मिला था, तब तक अगर हमने छोड़ दी तो ठीक है, कोई बात नहीं। अगर उसके बाद सीट छोड़ी तो Discontinuation Bond हम पे अप्लाई होता है, सीट खराब की है क्योंकि हमने। इसी तरीके से कोई बच्चा फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर कोई भी बीच में लीव कर देता है कॉलेज को तो Discontinuation Bond लगता है। या फिर अगर आपको निकाला गया है कॉलेज से इनडिसिप्लिन की वजह से या किसी भी वजह से, अगर आपको कॉलेज ने टर्मिनेट कर दिया है तो भी आप पे ये बॉन्ड लागू होगा। तो ये होता है Discontinuation Bond. दूसरा होता है Service Bond. जब MBBS पूरी हो जाती है उसके बाद हर स्टेट अपने अपने तरीके से कहीं पर होता है कहीं पर नहीं होता है। जहां होता है वहां आपको या तो सर्विस करनी होती है उतने साल के लिए, हो सकता है रूरल एरिया दें आपको, हो सकता है आपको रूरल ना देके अर्बन एरिया दे दें, कुछ भी एरिया जो भी वहां पर लिखा हुआ है बॉन्ड में वो आपको वहां पर सर्विस करनी होगी, नहीं तो आपको इतना पे करना होगा। ये सब मैं आपको समझाता हूं। इससे पहले ये समझ लीजिए, कभी भी बॉन्ड से नहीं डरना है बच्चों। ये तो क्या है कि कई सारे यूट्यूबर्स ने आपको बॉन्ड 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 कर दिया, आप लोग परेशान हो गए और आप मुझसे पूछने लगे कि बॉन्ड क्या होता है, इसलिए मुझे ये वीडियो बनाना पड़ा। मैं आपको एक चीज कहता हूं, बॉन्ड क्यों है इसको समझिए। बच्चे क्या करते थे, MBBS के लिए गवर्नमेंट इतना सारा खर्च करती है बच्चे के ऊपर, और बच्चा क्या करता है, जैसे ही MBBS पूरी होती है प्राइवेट हॉस्पिटल ज्वाइन कर लेते हैं या कहीं और ज्वाइन कर लेते हैं। इससे क्या होता है, गवर्नमेंट को बहुत बड़ा नुकसान हो रहा था। केवल उसको सही करने के लिए, और सही है ये, ये बॉन्ड बनाए गए जिससे आप कम से कम उतने टाइम वहां पे सर्विस करें, क्योंकि हॉस्पिटल्स में ऑलरेडी डॉक्टर्स की कमी है। अब वो साल पूरा हो जाता है, अगले बच्चे आ जाते हैं तो ठीक है, फिर वो सर्विस करने लग जाते हैं। तो एक एक साल इस तरह से वहां पे डॉक्टर्स रह पाते हैं। जो क्लिनिक्स, जो आ, कई सारे हेल्थ सेंटर्स बनाए हुए हैं गवर्नमेंट ने, कई डिस्पेंसरी बनाई हुई है गवर्नमेंट ने, हॉस्पिटल्स बनाए हुए हैं, लेकिन अगर वहां डॉक्टर्स ही नहीं होंगे तो कैसे काम चलेगा। इसलिए Service बॉन्ड से हमें डरना नहीं है। दूसरी चीज, Service बॉन्ड्स की भी कई सारी लिमिटेशंस होती हैं, कई सारे क्राइटेरिया होते हैं, उसको भी समझिए, केवल ये नहीं होता। इसमें यह भी जरूरी है कि अगर गवर्नमेंट आपको सर्विस नहीं दे रही है, आपको कहीं पर पोस्टिंग नहीं दी, तो जितना टाइम आपका हो चुका है, यानी कि जब आपकी MBBS पूरी हो चुकी है उससे एक से तीन महीने तक अगर सर्विस कोई दी ही नहीं है, पोस्टिंग ही नहीं दी, तो अपने आप आपका बॉन्ड जो है वो कैंसिल आउट हो जाता है। यानी अगर गवर्नमेंट ने दिए तो ही अपने को एप्लीकेबल होगा ये। तो कई चीजें हैं, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल हम लोग को करना ही है। दूसरी चीज, ऑप्शन है, अगर हमको दी है सर्विस और हम नहीं कर रहे हैं तो हमें फिर ये पे करना है, तो हमें डरना नहीं है इसके लिए। MBBS कीजिए, सर्विस भी कीजिए। कॉलेजेस हमें अच्छे अगर कोई मिल रहे हैं तो हम केवल इस वजह से छोड़ दें कि वहां Service बॉन्ड है या कोई बॉन्ड है, तो ये कोई अच्छी बात नहीं है, ठीक है। और मैंने एक और चीज बोली, AIQ से कॉलेजेस जो मिलते हैं वहां पर भी अप्लाई होता है बॉन्ड। हर बॉन्ड हर कॉलेज के अकॉर्डिंग होता है, कॉलेज वाइज चीजें चेंज होती है वहां पे, और उसकी इंफॉर्मेशन कहां मिलेगी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक भेजूंगा, उस लिंक पे जाकर आपको डायरेक्ट एमसीसी की साइट पे पहुंच जाएंगे, उस साइट पे जहां पर ये बॉन्ड्स प्रेजेंट है, नई साइट पे नहीं है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं एक एक स्टेट की। सबसे पहले देखिए ANDHRA PRADESH, यहां पे Discontinuation बॉन्ड नहीं है, लेकिन Service बॉन्ड एक ईयर का है, या तो आपको एक साल सर्विस करनी है या फिर थर्टी लैक्स आप दे दीजिए गवर्नमेंट को, तीस लाख रुपए दीजिए और फिर आपको कोई सर्विस नहीं करनी है, आप जा सकते हैं, ठीक है। ANDMAN & NICOBAR में Discontinuation बॉन्ड नहीं है, Service बॉन्ड अगेन एक साल का है या फिर दस लाख रुपए दीजिए। ARUNACHAL PRADESH में टेन लाख Discontinuation बॉन्ड है, दस लाख रुपए अगर आपने सीट्स खराब की है वहां की छोड़ी है तो Service बॉन्ड तीन साल या तो आप सर्विस करेंगे या दस लाख रुपए आप देंगे, ठीक है। असम के अंदर Discontinuation बॉन्ड अप्लाई नहीं होता है। <clears throat> पांच साल Service बॉन्ड या फिर सात लाख रुपए आपको देने होंगे, ठीक है। असम के अंदर Discontinuation बॉन्ड नहीं है, पांच और सात हो जाता है। बिहार में Discontinuation भी नहीं है और Service बॉन्ड भी अप्लाई नहीं होता है, ठीक है। छत्तीसगढ़ में ये स्टेट से हैं, ठीक है, स्टेट से हैं। छत्तीसगढ़ में Discontinuation बॉन्ड नहीं है और Service बॉन्ड पांच साल का है या फिर पच्चीस लाख रुपए आपको देने होते हैं पांच साल अगर आपने सर्विस नहीं की तो। और इसी तरह से जब आप सर्विसेज करने लगते हैं और सर्विस भी पूरी नहीं करते हैं, एक साल ही करते हैं, दो साल करते हैं, तीन साल, तो ये भी कम हो जाता है, बॉन्ड का जो प्राइस है वो भी कम हो जाता है, ये भी समझिए। पांच साल ना करके किसी ने एक साल ही की तो उसको फिर बीस लाख रुपए देने होंगे, दो साल की तो उसको उस अकॉर्डिंग देने होंगे। तो ये भी ऐसा चलता है, ये भी आपको ध्यान रखना है, इसलिए हर चीज से डरना नहीं है। छत्तीसगढ़ हमने बता दिया पांच या पच्चीस। गोवा में Discontinuation नहीं है और Service बॉन्ड पांच साल या फिर पांच लाख रुपए दो, ठीक है। गुजरात के अंदर पांच लाख का Discontinuation बॉन्ड है और Service बॉन्ड जो है तीन साल या तो सर्विस करो या पांच लाख रुपए दो, ठीक है। नेक्स्ट है अपने पास में हरियाणा, चालीस लाख रुपए। इसके बॉन्ड को समझो, इसका बॉन्ड आप समझने वाला है। हरियाणा में जो नया आया है अभी पिछले साल ही लागू हुआ है, क्या करना होता है, MBBS के टाइम पे चालीस लाख रुपए जमा करने होते हैं, यानी आपको चालीस लाख रुपए टोटल MBBS की पड़ेगी। यहां पे तीन लाख और समथिंग जो है वो आपकी फीस है, इसमें फीस भी इंक्लूडेड है, और बाकी जो है छत्तीस लाख और समथिंग का जो है वो क्या है, आपका बॉन्ड है। अब क्या होता है, चालीस लाख रुपए पे आपकी पूरी MBBS पूरी हुई, इसके बाद आपको सात साल पूरा करना है, ठीक है, सेवन ईयर। अगर आपने बीच में छोड़ दिया तो भी आपको ये चालीस लाख रुपए तो देने ही होंगे। सात साल अगर आपने सर्विसेज पूरी की तो ये चालीस लाख रुपए जो आपने दिए हैं स्टार्टिंग में वो गवर्नमेंट पे कर देती है पूरे, यानी ये चालीस लाख रुपए गवर्नमेंट पूरे पे कर देगी, आपको नहीं कुछ देना होगा। अगर आपने एक साल सर्विस की तो उस अकॉर्डिंग एक साल का यहां से पैसा कम हो जाएगा, दो साल सर्विस की दो साल का पैसा कम हो जाएगा, इस तरह से होगा। और जो फोर्टी लैक्स आपको जमा करवाने होते हैं उसमें भी सरकार जो है, गवर्नमेंट जो है वो बैंक लोन की आपको हेल्प करती है बैंक लोन देने में, अगर आप खुद से नहीं कर सकते तो। अगर खुद से कर सकते हैं तो ठीक है, अदरवाइज बैंक लोन के लिए भी हेल्प करती है। तो ये पूरा बॉन्ड है हरियाणा का, ठीक है। सात साल सर्विस करने पे ये पैसा वापस हो जाता है आपको, जितना भी आपने चालीस लाख दिया था सब वापस हो जाता है, तो इसको भी समझो आप, ठीक है। हिमाचल प्रदेश ना तो Discontinuation बॉन्ड है ना Service बॉन्ड है। झारखंड में नहीं है और तीन साल सर्विस करिए या फिर बीस लाख रुपए दीजिए। कर्नाटक में Discontinuation बॉन्ड नहीं है, एक साल की सर्विस करिए और ये कंपलसरी है, करनी ही पड़ेगी, ठीक है। केरला में Discontinuation बॉन्ड नहीं है और Service बॉन्ड एक साल का या फिर दस लाख रुपए दीजिए। मध्य प्रदेश जनरल जो स्टूडेंट्स हैं उनको टेन लाख देने होते हैं, ठीक है, और पांच लाख रुपए देने होते हैं ये अपन को टेन ही काउंट करना है यहाँ पे, टेन लाख, ठीक है। जनरल टेन लाख रुपीस देने होते हैं, अ, Discontinuation बॉन्ड में, और ऐसे ही Service बॉन्ड में वन ईयर या तो आपको सर्विस करनी है या जनरल को टेन लैक्स और अदर्स जितनी भी कैटेगरी है उनको पांच लाख रुपए देने होते हैं अगर आपने सर्विस नहीं की तो। महाराष्ट्र में ten lakh rupees discontinuation bond है और वन ईयर सर्विस करिए या फिर टेन लाख, या तो टेन, अ, वन ईयर सर्विस करिए या फिर टेन लाख रुपीज आप दीजिए। मणिपुर में two point five lakh discontinuation bond है, Service बॉन्ड एनए नहीं अप्लाई होता है। मेघालय में दस लाख रुपए Discontinuation बॉन्ड है, Service बॉन्ड अप्लाई नहीं होता है। उड़ीसा में एनए, एनए यानी नॉट एप्लीकेबल। पंजाब में भी एप्लीकेबल नहीं है। राजस्थान के अंदर पांच लाख रुपए Discontinuation बॉन्ड के हैं, दो साल सर्विस करनी होती है या फिर पांच लाख रुपए देने होते हैं। तमिलनाडु में दस लाख रुपए Discontinuation बॉन्ड है और पांच साल या तो सर्विस करिए या पांच लाख रुपए दीजिए, ठीक है। तेलंगाना में तीन लाख रुपए Discontinuation बॉन्ड है और एप्लीकेबल नहीं होता है Service बॉन्ड। इसी तरीके से यूपी में दो एनए होता है, Discontinuation बॉन्ड एनए है, दो साल की सर्विसेज या फिर दस लाख रुपए देने होते हैं। उत्तराखंड में एनए है, Discontinuation बॉन्ड नहीं है और Service बॉन्ड भी नहीं है। साथ ही वेस्ट बंगाल की बात करें तो one lakh rupees discontinuation bond है, एक लाख रुपए, और एक ईयर रूरल में सर्विस करनी है या पांच लाख रुपए देने हैं। रिजर्व कैंडिडेट्स को जो रिजर्वेशन होती है जिनको दस लाख रुपए देने हैं अगर अनरिजर्व्ड हैं तो, ठीक है, जनरल हैं तो। ये सब की बात कंप्लीट है। इसके बाद एक और बात समझिए, जो सर्विस होती है उस सर्विस में एज अ डॉक्टर आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल में काम कर रहे हैं तो आपको जो आपकी सैलरी है वो मिलती है, ये इसके अलावा है। सैलरी तो आपको मिलेगी, उसके अलावा आपकी ये सर्विस काउंट होती जाएगी और नहीं अगर आप कर रहे हैं तो ये पैसा आपको देना होगा, लेकिन आपको सैलरी मिलती है उस ड्यूरेशन में भी। तो मैं मानता हूं कि बॉन्ड से घबराना नहीं चाहिए, आपको जो सबसे अच्छा कॉलेज मिल रहा है और गवर्नमेंट कॉलेज मिल रहा है तो आपको जरूर ले लेना चाहिए। इसी तरह से कई लोगों ने पीजी कोटा के लिए भी बच्चों को कंफ्यूज किया हुआ है, उस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा, इस चैनल पे ही आएगा आगे से जो भी काउंसलिंग से रिलेटेड वीडियो होंगे। सब्सक्राइब इसलिए करना जरूरी है वरना आपको टाइमली नहीं मिलेगा। इस तरह के हर अब वीडियोस मैं जल्दी जल्दी लेकर के आऊंगा और आगे आपको कई तरह के कोटा पे भी बात होगी, अलग-अलग कोटा के ऊपर मैं वीडियोस लाऊंगा। और काउंसलिंग जब अपनी स्टार्ट होती है तो काउंसलिंग से रिलेटेड भी सभी चीजें रजिस्ट्रेशन से लेकर के आगे तक इसी चैनल पे आएगा। तो सब्सक्राइब सबसे पहले कर दीजिए और आज के लिए केवल इतना ही। Thank you.